आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार, इस प्रश्न में हमें कहा गया है निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में आने वाले क्रम के अनुसार लिखें। यानी एक डिक्शनरी, एक शब्दकोश में जिस प्रकार से शब्द लिखे जाते हैं, हमें इन शब्दों को वैसे ही व्यवस्थित करना है। तो स्टोन से लेकर स्ट्रोंग तक हमारे पास शब्द हैं। इन सभी का यदि पहला अक्षर देखें तो सभी का पहला अक्षर एस है। तो पांचों का पहला अक्षर एस है, अतः यह हम नहीं बता सकते कि पहले कौन सा आएगा। तो दूसरे अक्षर की ओर बढ़ते हैं। स्टोन में दूसरा अक्षर है टी, सॉन्ग में है ओ और स्पोर्ट में है पी, Singer में है आई और स्ट्रॉन्ग में है टी। तो दूसरा अक्षर यदि हम देखें, इनकी नंबरिंग देखें तो टी हमारे पास बीसवें स्थान पर आता है अंग्रेजी वर्णमाला में, ओ हमारे पास पंद्रहवें स्थान पर आता है, पी हमारे पास सोलहवें स्थान पर आता है अंग्रेजी वर्णमाला में, आई नौवें पर और टी बीसवें स्थान पर। अब देखें सबसे पहले कौन आता है, तो सबसे पहले आई वाला आता है। अतः Singer वह शब्द है जो हमारे पास शब्दकोश में सबसे पहले लिखा जाएगा। और उसके बाद हम देखें तो ये पंद्रह नंबर वाला जो है सॉन्ग, यह ऐसा शब्द है जो अंग्रेजी वर्णमाला में शब्दकोश में दूसरे स्थान पर लिखा जाएगा। उसके बाद ये सोलह वाला यानी स्पोर्ट आ जाएगा, तो ये तीसरे नंबर पर। अब बचे केवल दो शब्द, क्योंकि इन दोनों का जो टी है यह बीसवें स्थान पर आता है। अब इनका अगला अक्षर हम पकड़ेंगे तो अगला अक्षर है टी के बाद में स्टोन में ओ दिया गया और स्ट्रोंग में टी के बाद आर दिया गया। अब देखें ओ अंग्रेजी वर्णमाला में पंद्रहवें स्थान पर आता है और आर आता है अठारह पे। अतः ओ वाला पहले आएगा, यानी कि जो स्टोन है वो शब्दकोश में चौथे स्थान पर आएगा और जो स्ट्रोंग है वो शब्दकोश में आखिरी स्थान पर, जो हमारे ये स्थान दिए गए हैं एक से पाँच, यानी पाँचवें पर आएगा। तो अब देखें चार तीन दो एक पाँच, तो चार तीन चार दो तीन एक पाँच, चार दो तीन एक पाँच हमें विकल्प दो में दिया गया है। विकल्प दो इस प्रश्न का सही उत्तर है, बाकी सभी विकल्प हमारे गलत हैं। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।